अब तक आपने देखा कि समर और लतिका की जिंदगी ठीक चल रही थी कि वो दोनों जंगल में रहने चले जाते हैं और वहां पर उनके साथ कुछ रहस्यमयी चीजें होने लगती हैं। क्या वो चीजें वही बूढ़ी जादूगरनी कर रही थी? जानने के लिए देखिए आगे की कहानी। लतिका नागिन रूप में समर के सामने खड़ी थी और फिर उस पर आक्रमण करती है कि तभी सामने रखी टेबल समर लतिका की ओर फेंक कर वहां से भाग जाता है। अब देखिए आगे। भागते भागते समर घर से बहुत दूर आ जाता है और देखता है सामने उसी जादूगरनी का महल होता है। यह देख समर बहुत घबरा जाता है
अरे, ये मैं कहाँ आ गया? ये तो उस खतरनाक जादूगरनी का महल है। मुझे यहाँ से जाना होगा।
कि तभी समर के सामने वो जादुई आईना आ जाता है और वह उसमें देखने लगता है। जादुई आईने में समर को एक बहुत ही सुंदर लड़की दिखाई देती है और वो उसको देखते रहता है। धीरे धीरे आईना महल के अंदर चला जाता है और समर भी पीछे पीछे उस महल के अंदर चला जाता है और अचानक उस आईने से आवाज आने लगती है।
हा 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 हा। तू मेरे जाल में फंस ही गया। अब तू यहाँ से बचकर नहीं जा सकता समर। तेरी वजह से मैंने उनको खो दिया।
उनको? कौन? कौन हो तुम? और मुझे जाने दो यहाँ से।
आईने में से एक बहुत सुंदर सी लड़की बाहर आती है। मेरा नाम नलिनी है। मैं उसी जादूगरनी की बेटी हूँ जिसको तूने और उस नागिन ने मिलकर मार डाला था।
नहीं, मुझे जाने दो यहाँ से। वो वो पहले मुझे उसने बंदी बनाया था और लतिका ने तो सिर्फ़ मुझे बचाया था।
मेरी माँ ने तो बस तुमसे शादी करने की इच्छा जताई थी और वो खुद के लिए नहीं, मेरे लिए तुम्हारा रिश्ता मांगने आई थी। पर तुमने उनकी बात सुने बिना ही उनको बेइज्जत करके अपने महल से बाहर निकाल दिया। तब माँ ने मुझे कुछ सालों के लिए जादू सीखने के लिए जादू की नगरी में भेज दिया था।
क्या तुम्हारा हाथ? पर वो तो बोली कि मुझसे विवाह कर मेरी जवानी ले लेंगी।
हाँ मूर्ख लड़के, वो तुझसे बदला लेने के लिए ऐसा करने वाली थी और जब मैं लौट कर आई तो तुम दोनों मेरी माँ को मार चुके थे।
तो फिर वो आईना, वो यहाँ कैसे? वो तो छत से गिरकर टूट गया था ना?
<laughs> कितने भोले हो तुम। यह वो आईना नहीं है, यह मेरा जादुई आईना है जिसे मेरी माँ ने मुझे तोहफे में दिया था और बताया था कि इस आईने से मैं हमेशा उनसे बात कर सकती हूँ। उस दिन जब तुम मेरी माँ को मार रहे थे तब मैं दूर बैठकर भी इस शीशे में सब देख रही थी और अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी।
नहीं, ऐसा मत करो, मुझे जाने दो नलिनी यहाँ से।
नलिनी समर के ऊपर मंत्र मारकर उसे अपने जादुई आईने में कैद कर लेती है,
नहीं नहीं, मुझे यहाँ से बाहर निकालो, मेरा दम घुट रहा है।
पर समर की कोई भी आवाज बाहर नहीं सुनाई देती है।
अब तू सड़ यहाँ पूरी उम्र, तेरी वो नागिन भी तुझे नहीं ढूंढ पाएगी, अब उसकी बारी है। और जंगल की ओर निकल जाती है। इस ओर लतिका समर का इंतजार कर रही थी। शाम हो गई, समर अभी तक घर नहीं लौट कर आया। ये मैंने क्या कर दिया आज? मैं मेरी ही समर को मारने वाली थी। ही शिव शंभू, ये क्या हो रहा है हमारे साथ? जरूर कोई बुरी शक्ति हम दोनों के बीच दरार ला रही है। कहीं वो बूढ़ी जादूगरनी तो वापस नहीं आ गई। और तभी समर दरवाजे पर आता है।
लतिका, मुझे माफ कर दो।
नहीं समर, मुझे माफ कर दो, मुझे तुम पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। ये सब उस दुष्ट जादूगरनी का ही किया हुआ है। और लतिका बात करते हुए खिड़की के पास चली जाती है कि तभी समर पास में रखी कुल्हाड़ी उठाकर लतिका के पीछे आता है। पर लतिका समर की परछाई खिड़की के कांच में देख लेती है और तुरंत हवा में गायब हो जाती है। यह देख समर चौंक जाता है।
लतिका, कहाँ हो तुम? मैं आज तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
तभी लतिका अपने नागिन रूप में समर के पीछे से आकर उसे अपनी पूंछ में लपेटकर बांध देती है। बता कौन है तू? बता वरना मैं तुझे यही मेरे जहर से मार दूंगी।
ये कैसी बातें कर रही हो तुम? ये तो मैं ही हूँ, तुम्हारा तुम्हारा समर।
तुझे क्या लगा मुझे पागल बनाना इतना आसान है? जिस रात तू समर का भेष बदलकर पेड़ के पास खड़ी होकर नाटक कर रही थी, तब मैंने तुझे देख लिया था। और आज भी जब तू समर बनकर आई, मैं तो तभी तेरे हाथ देखकर समझ गई थी कि यह मेरा समर नहीं है, तू उसका भेष ले लिए है। पर तू शायद तेरे कोमल हाथ को बदलना भूल गई थी। अब बता कौन है तू? <laughs> तो चल, तुझे पता चल ही गया। वैसे भी लुक्का छुपी बहुत हो गई थी, अब तू तेरे पति को बचा सके तो बचा ले। कहाँ है मेरा समर? बोल दुष्ट जादूगरनी। इतना सुनते ही नलिनी लतिका के चुंगल से छूटकर हवा में गायब हो जाती है और लतिका चौंक जाती है। मेरा समर ना जाने कहाँ होगा, किस हाल में होगा, मुझे उसे ढूंढना ही होगा। लतिका नागिन के कपड़ों में समर को ढूंढते हुए उसी जादूगरनी के पुराने महल में जाती है और देखती है कि वहां समर नहीं था। समर, कहाँ हो तुम? जहाँ कहीं भी हो बस जल्दी घर आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती हूँ। समर लतिका की आवाज सुनकर कांच के अंदर से ही चीखता है, पर उसकी आवाज बाहर नहीं आती है कि तभी वहां वही बूढ़ी जादूगरनी आ जाती है।
<laughs> तू तो फंस ही गया मेरे जाल में। आज तो तुझे मैं खा ही जाऊंगी नागिन, छोड़ूंगी नहीं तुझे।
दुष्ट जादूगरनी, तुम मरी नहीं अभी तक? क्यों हमारे पीछे पड़ी हुई है? तभी लतिका अपने सांप वाले रूप में आकर उस जादूगरनी पर जोर जोर से वार करती है, पर जादूगरनी को नहीं लगती। जैसे ही लतिका जादूगरनी को छूती है, वो तुरंत हवा बन जाती थी। मैं इसे छू क्यों नहीं पा रही हूँ? जरूर कुछ तो गड़बड़ है। और लतिका अपनी नागिन की शक्तियों के द्वारा अदृश्य हो जाती है और देखती है कि पर्दे के पीछे एक विशाल शीशा रखा है और उसके ऊपर रोशनी जली हुई है जो शीशे से टकरा रही है और उस जादूगरनी की परछाई बन रही है। अच्छा, तो ये बात है, मेरे साथ खेल खेला जा रहा है। यह तो असली जादूगरनी है ही नहीं। और अपनी पूंछ के वार से पर्दे के पीछे रखे उस शीशे को तोड़ देती है। जैसे ही वो शीशा तोड़ती है, नलिनी की शक्तियां भी कमजोर हो जाती हैं और वह चीख पड़ती है। अच्छा, तो इस पूरे खेल के पीछे कोई और ही था। तभी नलिनी लतिका के सामने आ जाती है और लतिका को पूरी बात बताती है। मेरी माँ ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था नागिन? तुम्हारी माँ एक दुष्ट जादूगरनी थी। उसने ना जाने अपने घमंड की वजह से कितने जानवरों को चोट पहुंचाई है। मुझे तो तेरा खेल तभी समझ जाना चाहिए था जब तू हम दोनों पति पत्नी में लड़ाई करवा रही थी। हाँ, और मैं तेरे समर को तुझसे दूर कर दूंगी। और दोनों की भयंकर लड़ाई होती है। लतिका जैसे ही नलिनी की ओर आक्रमण करती है, नलिनी तुरंत हवा में उड़ जाती है। लतिका को समझ नहीं आ रहा था कि नलिनी का अंत कैसे किया जाए। लतिका दोनों हाथ जोड़कर शिव की आराधना करती है। हे शिव, मुझे रास्ता दिखाइए, मैं अपने समर को कैसे बचाऊं? तभी वहां एक दिव्य शक्ति प्रकट होती है। लतिका, इस जादूगरनी ने तुम्हारे समर को एक जादुई आईने के अंदर कैद कर दिया है। अगर तुम उसे बचाना चाहती हो, तुम्हें नलिनी को समर की जगह भेजना होगा, पर यह कार्य सिर्फ नलिनी की मर्जी से ही होगा। और यह बोलकर वह रोशनी गायब हो जाती है। यह कैसे संभव है कि नलिनी अपनी मर्जी से उस आईने के अंदर चली जाएगी? लतिका कुछ सोचती है और फिर वापस सांप से नागिन भेष में बदलकर नलिनी को ललकारती है। ए दुष्ट जादूगरनी, तू भी तेरी माँ जैसी ही निकली। तुझ में दम है तो समर को छोड़कर मुझसे लड़कर दिखा। लतिका की बात सुनकर नलिनी हंसते हुए उसके सामने आ जाती है। तुझे पता है, तेरी माँ को मैंने यहीं से एक आईने में कैद कर दिया था और तुझे भी ऐसे ही मार डालूंगी। मन तो करता है मैं तुझे शीशे में डालकर ऐसे ही मार डालूं। अगर तुझे लड़ना ही है तो आईने के अंदर लड़ाई कर कर दिखा। जो जीतेगा वही बाहर आएगा और जो हारेगा उसी आईने में कैद रहेगा। नलिनी लतिका की बात मान जाती है और अपना जादुई आईना बाहर ले आती है। लतिका आईने के अंदर समर को कैद देखकर बहुत दुखी होती है। यह लड़ाई तेरी और मेरी है, इसमें समर को बीच में मत ला। हाँ, यह लड़ाई तेरी और मेरी है। इस चूहे को तो मैं तुझे मारने के बाद खा लूंगी। <laughs> और नलिनी समर को बाहर निकालकर हंसते हुए खुद आईने में चली जाती है। और जैसे ही नलिनी आईने में जाती है, लतिका तुरंत आईने को पर्दे से ढक देती है। मूर्ख जादूगरनी, तू यह भी ना समझ सकी? <laughs> और आईने को उठाकर महल के नीचे फेंक देती है और आईना नीचे गिरते ही टूट जाता है और उसके साथ नलिनी भी मर जाती है। लतिका और समर एक दूसरे से खुशी खुशी गले लगते हैं और वहां से चले जाते हैं।